हेलो स्टूडेंट्स वेलकम अगी इन टू लर्ण वरी दितिमन आज हम करने वाले हैं आपकी यूनिट सेकिंड जिसमें हम पढ़ेंगे आज अधिगम यानि की लर्निंग जिसे कहते हैं सीखना तो अगर हम टॉपिक देखें तो आपका टॉपिक है अधिगम का आर्थ हो Jis कोा आज हम पढ़ेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं अधिगम जिसे हम सीखना कहते हैं जिसे हम लर्ण इंग कहते हैं तो सामन्य तौर अगर हम देखें तो इसका अर्थ यह होता है कि जिस प्रकार आप कुछ सीख रहे हैं मैं कुछ सीख रही हूं ठीक है तो हम सब क्या है एक learner है और हम बच्चपन से ही कुछ न कुछ शीख रहे हैं और जब तक हमारी मृत्यों नहीं हो जाती है जब तक हम कुछ न कुछ सीखते हैं तो यही क्या है? अधिगम है यही क्या है? सीखना है जिससे की हमारी व्यवहार में परिवर्दन होता है ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, सीखना एक मानसिक प्रक्रिया है, मनुष्य जनम से म्रत्यू तक कुछ न कुछ सीखता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम सभी प्रत्यक्ष या अनुभवों के अधार पर जो कुछ भी सीख रहे हैं, वही है अधिगम, और यह चलती है, लर्निंग is a modification form of behavior और इससे क्या होता है, सीखने से हमारे behavior हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है, ठीक है, तो यह आपको याद रखनी है अधिगम प्रत्यक्ष तता एप्रत्यक्ष अनुभवों के अधार पर हमारे व्यवहार में होने वाला इस्थाई परिवर्तन है, अब हमने कुछ सीखा और उसे हमने प्रत्यक्ष तोर पर यानि हमने कुछ चीजों को देख कर सीखा, कुछ एप्रत्यक्ष अनुभवों के आधार पर सीखा और इससे हमारे व्यभार में हुआ परिवर्तन आप देखिए सिशू थे उसके बाद आपने बहुत सारी प्रत्यक्ष चीजों को देखा अब आप उनके बारे में सीख गए ठीक है थोड़े से बड़े हुए उसके बाद आप बाले वस्था में आए किसोरा तो वहां पर आपने क्या बहुत सारे एक्सविरेंस लिए प्रत्यक्ष तोर पर अब वो प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष अनुभवों की आधार पर आपके व्यभार में क्या हुआ इस्थाई परिवर्तन तो यही क्या है अधिगम यही क्या है सीखना ठीक है जैसे मैं आपक और यही चीज मैंने आपको पढ़ाने से पहले खुद भी पढ़ी होगी, तो मैंने भी क्या किया, सीखा था, ठीक है, तो यही क्या है, सीखना है, अब आप भी इनको पढ़ने के बाद एक्जाम देंगे, आप टीचर बनेंगे, और उसके बाद आप बच्चों को तो आपने क्या किया, पहले प्रत्यक्ष अनुभव लिया, फिर आपने क्या किया, उसको दूसरे बच्चों को सिखाया, उसके बाद फिर आपने अनुभव लिया, तो इन अनुभवों की आधार पर, इन प्रैक्टिस और इन एक्स्पिरियंस की आधार पर आपके विहेव में जो change आया वही क्या है अधिगम है वही क्या है सीखना है ठीक है इस चीज को आपको याद रखना है तो अगर आपसे पूछा जाए अधिगम क्या है तो आपको याद रखना है अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया है और यह हमारे व्यवहार में परिवर्तन लाती है जो की प् इनको समझना जरूरी है, मारगन कहते हैं कि अभ्यास और अनभव के अधार पर होने वाले परिवर्तन अधिगम है, ठीक है, बात तो वही है, लेकिन साइकलोजिस्ट अपने शब्दों के द्वारा डेफिनेशन देते हैं, तो उनके शब्द जो हैं, वो हमें याद रखने हो होती है, लेकिन फिर भी हमें ये डेफिनेशन कैसे याद करनी है, कि मारगन की अनुसार अभ्यास और अनुभव के अधार पर होने वाला परिवर्तन अधिगम है, इनको एक दोबार आप बोलेंगे, याद हो जाएगा कि अभ्यास और अनुभव के अधार पर होने वाला प नवीन प्रक्रियाएं उसके बाद हमने जब सीखा है तो हमने कुछ न कुछ प्रोसेस तो देखा होगा कुछ न कुछ प्रोसेस के द्वारा हमने उस कारे को किया होगा जो भी ग्यान लिया है उसके लिए कुछ न कुछ प्रोसेस रही होगी तो उसके द्वारा जो हमने सीखा वही क्या है? अधिगम है, वही सीखना है, विलियम वर्द के अनुसार नवीन ग्यान और नवीन प्रक्रियाओं का अरजन ही सीखना है, अब देखिए, यहां क्या है कि सीखने के लिए आप किसी को किवल मोटिवेट कर सकते हैं, आप उसके साथ जबड़स्ती नहीं कर सकते है अब मान लीजिए एक जो घोड़ा है उसको आप तालाव तक ले जा सकते हो ठीक है लेकिन अगर वो खुद ही मोटिवेट नहीं है खुद ही नहीं पीना चाहता पानी तो आप उसको बाध्यन नहीं कर सकते तो अधिगम के लिए सबसे पहली सर्थ ये होती है कि वह खुद प् प्रेरित नहीं है इसके लिए आप खुद ही सीखना नहीं चाहते हैं तो आपको कोई भी नहीं सिखा सकता है तो इसके लिए क्या है आपका खुद का मोटिवेट होना बहुत जरूरी है इंकी डेफिनेशन को विलियम वुड़वर्थ की याद ऐसे करना है कि वुड ने ग्यान अर्जन किया ठीक है इस तरीके से आप याद रखिएगा नेक्स्ट है गैट्स अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाला परिवर्थन अधिगम है तो हमने देखा कि अभ्यास और अनुभव के द्वारा व्यवहार में परिवर्थन क्या है अधिगम है वो ड परिवर्तन होगा वही क्या है अधिगम है तो इनकी definition को ऐसे याद रखेंगे कि gate से याद रखना है gate जो gate होता है न वो तो बालक जो है यानि आप भी अनुवव से ही gate खोलना सीखे ठीक है आप जैसे आपको अचानक से तो नहीं पता लगा gate कैसे खुलता है लेकिन आपने क् या experience लिया आपने लोगों को देखा किस तरीके से gate खुलता है तो यह याद करने की एक ट्रिक है बस ठीक है तो gate कैसे खुला अनुवव से gate खुला ठीक है तो अनुवव आ गया और gate की यह definition है तो gate आ गया ठीक है चलिए next है skinner व्यवार में उत्रोतर अन्कूलन क्रमिक सामजसे की प्रक्रियाही अधिगम है व्यवार में उत्रोतर अन्कूलन क्रमिक सामजसे की प्रक्रियाही अधिगम है next है crow and crow यह कहते हैं कि अधिगम आदतों ज्यान अभिवृतियों का अर्जन है, crow and crow की definition में कहा गया है कि अधिगम जो है वो आदतों, जो भी हमारी आदतें हैं ज्यान अभिवरतियों का अर्जन ही क्या है? अधिगम है, ठीक है? अब यहां इनकी definition जो है वो ऐसे याद रख सकते हैं कि छोटा बच्चा जो होता है, उसकी आदत क्या होती है? क्रो यानि काएं काएं ठीक है तो चोटा बच्चा की आदत क्या है काएं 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 करने की तो क्रो एंड क्रो की definition में आया हुआ है आदत ठीक है इसी तरीके से आपको यह याद हो जाएगी अधिगम आदतों ग्यान अभिवरतियों का अरजन है नेक्स्ट हैं गिलफोर्ड गिलफोर्ड की definition में है पूर्व निर्मित व्यवहार या परिवरतन के कारण व्यवहार में परिवरतन ही अधिगम है पहले से जो हमारे व्यवहार थे उसके बाद उन व्यवहारों में हुआ परिवरतन उसके कारण व्यवहार में परिवरतन क्या ह अधिगम है ठीक है पूर्व निर्मित व्यवहार या परिवर्तन के कारण व्यवहार में परिवर्तन क्या है अधिगम है यानि कि यहां भी क्या हो रहा है व्यवहार में परिवर्तन की बात किस ने कही है गिलफोर्ड ने कहा है अब यह definition कैसे याद रखेंगे आप गिलफोर्ड से याद रखना है गोलू गोलू ने दोस्त के गलत व्यवार से अपना व्यवार बदला और उसकी आँख फोडी है तो अब गिल से हो जाएगा गोलू और फोडी से हो जाएगा फोड गिलफोर्ड की थियोरी में हमने देखा गोलू ने दोस्त के गलत व्यवार स अभ्यास के फलसुरूप नवीन तरीके से व्यवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया ही अधिकम है। किंग्सले की डेफिनिशन में किंग्सले भी अभ्यास को लेकर चल रहे हैं, प्रैक्टिस को लेकर चल रहे हैं। और हमने देखा था कि अनुभव की जो बात है वो कर रहे थे गैट्स ठीक है और किंग्सले गैरी जो है वो बात कर रहे हैं अभ्यास की अभ्यास के फलस्वरूप नवीन तरीके नए नए तरीके आएंगे उनसे विवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया क्या है अधिग किसाब को यह थोड़ा सा कोरेलेट करके आप याद रख सकते हैं क्रोनबेक का कहना है कि अधिगम अनुभव के परिवर्णाम चरूप व्यवहार परिवर्तन द्वारा प्रदर्शित होता है नेक्स्ट डेफिनेशन है पैवलोव की अब पैवलोव की हम आगे जाके पढ़ पैवलोव कहते हैं कि अनुकूलित अनुक्रिया के परिवर्णाम सरूप आदत का निर्मान ही अधिगम है ठीक है इसको आपको याद करने में कोई भी परिशानी नहीं होगी क्योंकि पैवलोव की जो सिद्दान्त है वही है अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्दान्त ठीक जिसे अहस्थाई शारिरिक अवस्थाओं जो मूलते हैं बीमारी थकान और शदी खान आदी से उत्पन होते हैं उसकी व्याक्या नहीं की जा सकती अब देखिए इस डेफिनेशन ये इतनी लंबी डेफिनेशन है लेकिन इसमें इनका कहना केवल यही है कि सीखना जो है वो व वह सीखने में नहीं लिया जाएगा क्योंकि उस वक्त उसकी मानसिक इस्तिती जो है वह उस इस्तित में नहीं होती है कि वह कुछ सीख रहा होता है ठीक है तो उसकी व्याक्या करना भी गलत है कि वह कुछ विमारी में भी सीख रहा है या थकान में भी सीख रहा है या उसने तो ये तो आस्थाई शारेरिक अवस्थाएं हो रही है उसके साथ, इसे अदिगम में include नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये कौन कहते हैं, हरगेन हॉन, सीखना क्या है, व्यवार में, केवल व्यवार में परिवर्तन है, ठीक है, तो जैसे ही हमें बीमारी होती है, हमारी तब्य हम जैसे जैसे practice करते हैं, जो भी हम life में experience लेते हैं, यही अधिगम में आता है. अब हम करते हैं अधिगम की प्रक्रिया, यानि सीखने का क्या process होता है, ठीके process of learning, सबसे पहले हमें उस चीज को सीखने के लिए मिली अभिप्रेरना, यानि अगर हम अंदर से ही हमारी इच्छा नहीं है, हम उसको सीखना नहीं चाते हैं और हमारी अंदर से इच्छा नहीं है तो हम उस चीज को सीख नहीं सकते हैं, सबसे पहले सीखने के लिए होना चाहिए motivation, मैं आपको अगर motivate ही नहीं करूँगी, तो आप कैसे सीख पाओगे, नहीं सीख पाओगे, अगर मैं आपको पहले से ही निरास कर दूँगी, कि नहीं इससे कुछ नहीं होने वाला, अगर आपने सीख भी लिया, तो आपके exam में ये बिल्कुल भी फायदा नहीं करेगा, तो सोचिए, जब अगर मैं आपको demotivate कर दूँगी, तो आप उस चीज को सीखने के लिए प्रेरित नहीं होंगे, तो अधिगम का सबसे first step है अभी प्रेरना, motivation, उसके बाद जैसे ही motivation मिला आपको आपने बहुत सारी अनुक्रियां करना प्रारम कर दी, अब आप YouTube से पढ़ेंगे, उसके बाद आप book से पढ़ेंगे, या आप coaching से पढ़ेंगे, आपने क्या किया, बहुत सारी अनुक्रियां करना प्रारम कर दी, जिससे आपको मिला पुनरवलन, अब आपको मिला क कि हाँ मैं जिस लक्ष को प्राप्त करना चाहता हूं तो वहाँ ये जो रास्ता मैंने अपनाया वो बिल्कुल ठीक है आपको मिला feedback ठीक है उसके बाद आपने की practice अब आप करने लगे practice जिससे कि आप वह चीज को बहुत अच्छे से सीख पाओ और last हो जाएगा अधिगम ठी कि सबसे पहले आप कर रहे हैं एक्जाम की तयारी ठीक है तयारी के लिए आपको सबसे पहले किया मैंने motivate motivate के बाद आपने बहुत सारे नेक्रियाए करना प्रारम्ब कर दी आप ने बहुत सारे चैनल से परना start कर दिया या zh पड़ने के बाद क्या होगा अधिगम यानि कि सीख जाओगे ठीक प्रैक्टिस यानि की उसके बाद आपका हुआ लर्णिंग यानि सीखना तो सीखने के यहाँ पर इस तरीके से एक्ज्ाम में आपके four option दे दिये जाएंगे और एक जो है वो आपका miss कर दिया जाएगा ठीक है तो यहीं से आपका प्रश्ण जो है वो बन जाएगा कि इसमें से कौन सा नहीं कोई और आपके इसमें डाल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा नहीं है तो यह तो था आपके लिए अधिकम का अर्थ संकल्पना जिसमें हमने definition भी पढ़ ली और ये process ठीक है तो ये चीज़ आपको जब अच्छे से समझ में आई होगी यहां आप अच्छे से समझ लेंगे और उसके बाद जो सिद्दान्त हैं वो आपको समझ में आएंगे जिसमें हम ठॉंडाइक का सिद्दान्त पढ़ेंगे स्किनर का पैवलोव का सभी पढ़ेंगे बहुत सारे सिद्दान्त हैं अधिकम के और जो कि हमारे एक्जाम के लिए बहुत जादा महत्वपूल हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू